तो लास्ट क्वेश्चन तो हम लोग पढ़ लिए थे, आज कुछ नया शुरू करने वाले हैं, ठीक है ना? क्या शुरू करने वाले हैं? कोई दिक्कत तकलीफ? ओके, सब लोग तैयार हैं? कोई है जो एसआई नहीं पढ़े हैं तो सीआई क्यों पढ़ने आए भाई साहब? <laughs> जैसे आपने एसआई छोड़ दिया वैसे सीआई भी छोड़ दो। लिंक है पीछे से, है ना? एसआई सीआई का क्या है? लिंक है, ठीक है ना? मेरे बात ध्यान सुनेंगे सब लोग, भाई बंधु मित्रों, तैयार हैं सब लोग? compound interest है ना? क्या पढ़ने जा रहे हैं हम लोग? compound interest, सीआई। पहले तो सब लोग हो जाइए तैयार। सब लोग हो गए तैयार? ओके। देवी और सज्जनों, तैयार हैं सब लोग? compound interest, चक्रवृद्धि ब्याज। नाम है कंपाउंड, क्या नाम है? चक्रवृद्धि ब्याज। आज हम लोग पहले बेसिक बातें समझेंगे, आखिर सीआई होता क्या है, कैसे बनाते हैं सीआई को, इनकी बेसिक बातें हम लोग आज समझेंगे, ठीक है ना? जैसा नाम है वैसा ही काम है। compound interest, क्या नाम है? कंपाउंड मतलब समझते हैं ना? हाँ, कंपाउंड मतलब वही जुड़ जाना, है ना? कंपाउंड होना मतलब जुड़ जाना। चक्रवृद्धि हिंदी में और क्लियर होता, चक्रवृद्धि। चक्र का मतलब एक निश्चित समय के बाद उसमें क्या होता है, ब्याज चक्र जुड़ते जाना, है ना? चक्र वृद्धि बढ़ते जाना, बढ़ते जाना, बढ़ते जाना। कंपाउंड का मतलब कुछ ऐसा ही होता है, पर एनम है, हाफ ईयरली है, क्वार्टर, जैसा समय होगा तो एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद, एक निश्चित समय के बाद, एक सर्टेन टाइम के बाद जो है इंटरेस्ट प्रिंसिपल में क्या होता है, जुड़ते जाता है, है ना? एक भाषा में कहें तो सिंपल इंटरेस्ट बड़ा सिंपल, compound interest बड़ा कॉम्प्लेक्स, है ना? कॉम्प्लेक्स मतलब जुड़ा हुआ, मतलब वही कॉम्प्लेक्स हो गया, मतलब प्रिंसिपल इंटरेस्ट सब आपस में क्या हो गया, मिल गया, ठीक है ना? होता लेकिन बड़ा आसान है, नाम है इसका कंपाउंड, है ना, लेकिन होता बहुत ही इजी होता है, ठीक है ना? सब कुछ ओके है ना भाई साहब?
ठीक है, सब तैयार है ना? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं? सब चल रहा है सही से ना? ओके। तो आइए आज आपको सबसे पहले हम डिफरेंस सिखाएंगे कि एस आई और सी आई में क्या अंतर है, उसके बाद हम बातें करेंगे, है ना। और फार्मूला तो आपको याद हो, बचपन से पढ़ेंगे फार्मूला, है ना? फार्मूला याद है? अच्छा, इसमें यूज करेंगे हम पी मतलब प्रिंसिपल, आर मतलब टी मतलब और ए मतलब, ये सारे चीजें वही है जो कि हमने पहले पढ़ा था, है ना। अमाउंट हिंदी में बोलते हैं मिश्र धन, क्या बोलते हैं? ये सारे चीजें बता चुके हैं। कैसे निकलता है अमाउंट? तो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। प्रिंसिपल में हम इंटरेस्ट को जोड़ते हैं, प्रिंसिपल में क्या करते हैं? इंटरेस्ट को जोड़ते हैं। तो प्रिंसिपल में इंटरेस्ट को जोड़ते हैं, क्या निकल जाता है? अमाउंट निकल जाता है, मिश्रधन निकल जाता है, ठीक है ना। अब उसके बाद हेरा फेरी जानते हैं, तो यहाँ पर पहले सिंपल इंटरेस्ट था, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा? compound interest हो जाएगा, सी आई लिख देंगे, ठीक है ना। प्रिंसिपल प्लस compound interest, ठीक है ना। कभी आपको compound interest निकालना पड़ सकता है, कभी आपको प्रिंसिपल निकालना पड़ सकता है। इंटरेस्ट निकालना हो तो अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर दीजिए, प्रिंसिपल निकालना हो तो अमाउंट में से compound interest माइनस कर दीजिए, हाँ या ना। तो ऐसे करके जो भी निकालने कहे आप निकाल सकते हैं। ये सारी बातें मैंने आपको बचपन में ही सिखा दिया था, कोई दिक्कत तो नहीं ना? सबको याद है बचपन की बातें? ओके, वेरी वेरी गुड, बहुत अच्छा मेरे भाई बंधु, ध्यान से सुनेंगे सब लोग प्लीज, बातें नहीं करेंगे। अच्छा, फार्मूला भी सिखाई देता हूं। फार्मूला आप सीखे थे बचपन में, वो बताइए formula. Amount is equal to क्या सीखे थे? P into one plus R by R मतलब रेट, मालूम ना। और यहाँ पर पावर कहीं टी लिखा है, कहीं एन लिख देता है, है ना। हम टी ही लिख देते हैं, टी मतलब टाइम, है ना। एक साल, दो साल, है ना, जो भी होगा, कहीं एन लिखा रहेगा, कहीं टी लिखा रहेगा, ये कोई बात नहीं है, कुछ भी लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो अमाउंट इक्वल टू होता है P into one plus R by hundred के पावर टी। ए मतलब अमाउंट, हाँ, अमाउंट बराबर मिश्र मिश्रधन बराबर प्रिंसिपल इंटू एक प्लस दर, है ना, आर मतलब दर बटा में सौ के पावर समय, टाइम, ठीक है ना।
ये हो गया अमाउंट निकालने का फार्मूला, ठीक है ना? एक्चुअली बात ऐसा है मेरे भाई, ध्यान सुनिएगा, यदि रेट सबका अलग अलग हो, रेट क्या हो सबका? अलग अलग हो, है ना? रेट क्या हो? अलग अलग हो। इस फार्मूला में तो रेट क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए, है ना? दस परसेंट है तो हर साल दस परसेंट ही रहेगा, यही ना है, है ना भाई साहब? लेकिन रेट अलग अलग हो, पहला साल दस परसेंट, दूसरा साल बीस परसेंट, तीसरा साल तीस परसेंट, अलग अलग हो, डिफरेंट डिफरेंट हो, तो कैसे निकालेंगे? तो भी निकालेंगे अमाउंट बराबर P into, यदि पहला साल का रेट आर वन है तो लिख दीजिए, दूसरे साल का are to है तो बगल में लिख दीजिए, तीसरे साल का आर थ्री है तो और बगल में लिख दीजिए। नहीं समझ में आई बात है? यहाँ पर मतलब तीन साल का है तो तीन बार यहाँ पर पावर तीन करते ना। पावर का मतलब क्या होता है? उनकी क्वांटिटी। पावर का मतलब उनकी मात्रा को पावर कहते हैं ना। पावर क्या? उनकी क्वांटिटी को। जैसे दो के पावर तीन है, इसका क्या मतलब है? दो के पावर तीन का मतलब है दो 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 तीन बार है, है ना? तो यहाँ पर इसका पावर तीन है, मतलब ये तीन बार है, मतलब इतना इंटू इतना इंटू इतना कितने बार लिखेंगे? तीन बार लिखेंगे। बोलो हाँ या ना? तो वही रेट तीन बार लिखेंगे। तो जब रेट अलग अलग हो तो हम उसी को तीन बार ऐसे लिखेंगे अलग अलग। दस परसेंट तो यहाँ दस, बीस परसेंट तो यहाँ बीस, पच्चीस परसेंट तो यहाँ पच्चीस लिखेंगे। समझ में आ रहा है ना? तो रेट जब अलग अलग हो तो हम लोग अमाउंट बचपन में, ये बचपन में पढ़ते थे ऐसे, है ना? अभी हम सिखाएँगे अब कैसे पढ़ेंगे, लेकिन बचपन की भी बातें जानना बहुत जरूरी होता है, ठीक है ना? तो अमाउंट इक्वल टू फार्मूला होता है P into one plus R by hundred. पहला साल का आर वन, दूसरे साल का are to, तीसरे साल का आर थ्री. समझ में आया बंधु? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं? Very good. अब जो है compound interest निकालना हो, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना हो, तो अमाउंट में से क्या माइनस कर देंगे? प्रिंसिपल, है ना? अमाउंट में से क्या माइनस कर देंगे? प्रिंसिपल, ठीक है ना? यदि अमाउंट में से हम प्रिंसिपल माइनस कर देंगे, मिश्रधन में से मूलधन माइनस कर दे तो क्या निकल जाएगा? ब्याज निकल जाएगा, चक्रवृद्धि ब्याज निकल जाएगा, है ना? तो ये बताइए यहाँ पर अमाउंट का फॉर्मूला क्या है? ऊपर वाला बताइए क्या लिखा है? P into one plus R by hundred के पावर टी। ये किसका फॉर्मूला है? अमाउंट बराबर P into, amount बराबर P into one plus R by hundred के पावर टी, किसका फॉर्मूला है?
उसमें क्या माइनस कर देंगे? पी। तो ये compound interest का फार्मूला बन के तैयार हो गया। दोनों में से पी कॉमन ले लो, यहाँ भी पी है, यहाँ भी पी है, ठीक है ना? दोनों में से पी क्या करो? कॉमन ले लो। दोनों से पी क्या करो? कॉमन ले लो। कॉमन ले लिया तो यहाँ पर क्या बचा? One plus R by hundred के पावर, है ना, one plus R by hundred के बाद टी। और जब हम पी कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा? माइनस वन, है ना? पी कॉमन लेंगे तो माइनस वन। तो आप बचपन में ही पढ़े होंगे compound interest का फार्मूला। क्या पढ़े थे भाई साहब? P into one plus R by hundred के बाद टी माइनस वन, यही पढ़े होंगे, है ना? सबको याद है ना? बिल्कुल। अब रेट अलग अलग होगा तो अलग अलग R one, R two, R three, last में माइनस वन लिख दीजिए, ठीक है ना? ये सारी बातें तो आप बचपन में पढ़ लिए थे, है ना? मुझे मालूम है। ओके, ये अमाउंट का फार्मूला, ये compound interest का फार्मूला, ठीक है ना? अब एक छोटी सी बात अब आगे सीखते हैं ना? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं ना? ये तो सब बचपन से जानते हैं ना भाई लोग? वेरी गुड, तैयार हैं भाई जी? अच्छा, अभी हम बातें करेंगे सिंपल इंटरेस्ट और compound interest का। सिंपल इंटरेस्ट और compound interest, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का, ठीक है ना? सिंपल इंटरेस्ट और compound interest की बातें करने जा रहे हैं। भले समझिएगा, आज पूरा समझने में टाइम दीजिएगा, आज हम कुछ पढ़ाएंगे उढ़ाएंगे नहीं, ठीक है ना? एकदम आपका, हाँ, आज बिल्कुल टाइम बर्बाद करेंगे आपका हम, लेकिन हाँ हाँ, जिसको टाइम की ज़्यादा चिंता है वो घर चला जाए, ठीक है ना? यहाँ देखो, हैं दाढ़ी वाले भाई साहब, हाँ हाँ, जिसको ज़्यादा दिक्कत है वो घर जा सकता। आज सारी बातें बताएंगे, आज जो बातें बताएंगे तो आगे दस दिन आप सही से पढ़ पाइएगा, और आज के बकवास बातें नहीं समझे तो दस दिन झाल बजाइएगा, ठीक है ना? तो आराम से सुनिएगा ध्यान से मेरी बातों को, ठीक है ना? आइए, सब लोग तैयार हैं? बिल्कुल तैयार होंगे, ठीक। देखिए, हमने जो है सौ रुपया कर्ज लिया, क्या लिया? At the rate of ten percent per annum. किस रेट से? दस प्रतिशत के दर से, है ना? हमने सौ रुपया कर्ज लिया, कितना कर्ज लिया?
किस रेट से? दस परसेंट के दर से। तो ऐसे केसेस में सौ रुपया का दस परसेंट कितना रुपया होता है? तो आपको मालूम है कि साधारण ब्याज हमेशा बराबर लगेगा, है ना? साधारण ब्याज हमेशा क्या लगता है? जब प्रिंसिपल सेम हो, जब मूलधन सेम हो, प्रिंसिपल में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है तो ब्याज भी हमेशा सेम लगेगा, ठीक? तो पहला साल का ब्याज यदि आप एक साल बाद नहीं पे करेंगे, एक साल बाद पे करते हैं तो सौ रुपया प्रिंसिपल और दस रुपया ब्याज, आपको कितना पे करना पड़ेगा? एक सौ दस रुपया। आज मान लीजिए फ़र्स्ट ईयर नहीं पे किए तो फिर सेकेंड ईयर कितना पे करना पड़ेगा? एक सौ दस और दस रुपया ब्याज और बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा? एक सौ बीस रुपया। यदि सेकेंड ईयर पे नहीं किए तो थर्ड ईयर 120 प्लस 10 कितना पे करना पड़ेगा? 130 रुपया। यदि थर्ड भी नहीं पे किए, फोर्थ ईयर चलिए तो 130 प्लस 10 कितना हो जाएगा? 140। ऐसा ही मतलब हर साल 10 रुपया लगेगा, है ना? तो मैंने आपको ये सिखाया था कि साधारण ब्याज में क्या होता है कि साधारण ब्याज में हर साल ब्याज क्या लगता है? बराबर लगता है, ठीक है ना? जो मैंने पहले सिखा दिया, पहले पढ़ाया था कि साधारण ब्याज में हर साल ब्याज बराबर लगता है, हर साल ब्याज इक्वल लगता है, सभी जानते हैं। साधारण ब्याज में ब्याज हर साल बराबर लगता है, ठीक है ना? सिंपल इंटरेस्ट में इंटरेस्ट हर साल बराबर लगता है। किसी को दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आइए हम सीखते हैं compound interest के बारे में। ये तो हम लोग बचपन से जानते हैं, पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है ना? सुनिए ध्यान से भाई जी, सुनिए। compound interest में नाम ही है कंपाउंडेड, है ना? चक्र वृद्धि, वो चक्र जो है क्या होता है, वृद्धि बढ़ जाता है, मतलब एक साल कंप्लीट हुआ फिर वो वृद्धि बढ़ जाएगा ब्याज, मतलब ब्याज जुड़ जाएगा प्रिंसिपल, है ना? नाम ही चक्र वृद्धि, कंपाउंडेड, कंपाउंड मतलब उसको हाँ जुड़ जाना, उसमें कंपाउंड हो गया, ठीक है भाई साहब। तो सौ रुपया का दस परसेंट ब्याज कितना आता है? सौ रुपया का दस परसेंट कितना हुआ? दस रुपया। सब जगह क्लास चल रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं ना है, हैं? क्योंकि पहला क्लास है, कहीं अटका तो वो लोग का दिमाग अटक जाएगा। जिम में है क्या दिक्कत है जिम का? देखिए जरा, देखिए फटाफट फट देखिए, क्योंकि ये पहला क्लास है ना, फिर वो बच्चा को कल दिखाई नहीं देगा कुछ, है? कहीं कहीं जूम पर चलता है।
तुम्हारे फ़ोन में डाल देते हैं। छोड़ो फ़ोन को। ठीक है। आराम आराम से, रिलैक्स। हो गया। जय बिल सज्जनों। तो हमने क्या सीखा कि साधारण ब्याज में हर साल ब्याज क्या होता है? बराबर होता। साधारण ब्याज में ब्याज क्या होता है हर साल? कहीं से भी कहीं माइनस कर लेंगे, हर साल का ब्याज बराबर ही आएगा, इक्वल आता है। साधारण ब्याज में किसमें? साधारण ब्याज में हर साल ब्याज बराबर होता है, इक्वल होता है। कोई दिक्कत? समझ में आ रहा है ना? compound interest देखिए, सौ रुपये का दस परसेंट कितना आ गया? दस रुपया। सौ रुपये का दस परसेंट कितना आता है? ठीक है ना, दस रुपया। ओके, वेरी वेरी गुड। एक मिनट रुक जाता सर, बच्चों को दिक्कत ना हो जाए। हैं? क्या बात कर, वेरी गुड। जल्दी जल्दी जरा। ओके, चलिए, ओके, चलिए देर सज्जनों, सब लोग जुड़ गए। हाँ तो आप लोग डरिएगा मत, हमने कुछ पढ़ाया ही नहीं है। अब पढ़ाना शुरू करता हूँ। सभी लोग जुड़ गए? देखिए जरा फटाफट, जुड़ रहे हैं सब लोग? जुड़ गए हैं सब लोग? पटना जुड़ गया, बिहार, रोहतक, देखो जरा जुड़ गया सब लोग। एक मिनट और रुक जाइए, हल्ला नहीं करिएगा।
हो गया, सब पटना जुड़ गए देख, दिखा रहा उनका। कनेक्ट करने के लिए जल्दी जल्दी फटाफट। हाँ तो अब आइए। बहुत अच्छा मौका मिल गया ना शैतानी करने का। ठीक है ठीक है। ओके, अब सब लोग शांत हो जाएँ। ये सीआई का पहला क्लास है, ध्यान रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्लास होगा, बहुत मजा आएगा, लेकिन दिमाग शांत रखिएगा तब, नहीं तो हो जाएगा खराब। क्या दिमाग। आइए, तो सौ रुपये का दस परसेंट, सब तैयार हो गए भाई साहब? तो शुरू किया जाए। ओके, एकदम तैयार हो जाइए सब लोग, एकदम धाएँ धाएँ, ठीक। तो हम इतने ही लिखे थे कि सौ रुपये का दस परसेंट कितना होता है? दस रुपया। यदि compound interest में आप एक साल बाद पे करोगे, compound interest में यदि आप एक साल बाद पे करेंगे तो आपको 100 प्लस 10 कितना पे करना पड़ेगा? 110 पे करना, ठीक है ना? ध्यान सुनिए सब लोग, कितना पे करना पड़ेगा? 110, 100 रुपया और 10 रुपया ब्याज, तो एक साल बाद कितना पे करेंगे? 110। यदि आप पहला साल नहीं पे किए, मान लीजिए, ठीक, यदि आप पहला साल नहीं पे किए तो यदि आप बैंक वाले से पूछेंगे कि ये बैंक वाले भाई साहब दूसरा साल हम पैसा जमा करें या नहीं, बैंक बोलेगा आपकी इच्छा। यहाँ compound interest है, मतलब आपका हो गया एक साल बाद 110 रुपया, कितना हो गया? आप चाहो तो 110 ले जाओ और चाहो तो 110 रुपया छोड़ दो, रहने दो बैंक में। तो पूछेगा भाई तो हमको मतलब ब्याज मिलेगा? बोला हाँ, किस पर ब्याज मिलेगा? 100 पर मिलेगा? बोला नहीं, अब आपका प्रिंसिपल 110 हो गया। क्यों? क्योंकि ये compound interest है। तो क्या होता है कंपाउंड में? कंपाउंड में कंपाउंड हो जाता है, जुड़ जाता है। कंपाउंड में क्या हो जाता है? तो ये जो आपका 110 रुपया है, यदि आप बैंक में छोड़ दीजिएगा तो दूसरा साल 110 का 10 परसेंट ब्याज मिलेगा। सेकेंड ईयर कहां मिलेगा? 110 का 10 परसेंट। समझ मारा ना? सेकेंड ईयर किससे ब्याज मिलेगा? 110 का 10 परसेंट मिलेगा। तो सेकेंड ईयर ब्याज कितना मिला? ग्यारह रुपया। इसका मतलब यदि फ़र्स्ट ईयर पे नहीं किए और सेकेंड ईयर पे करना चाहते हैं तो आपको पिछले साल का 110 रुपया सौ प्रिंसिपल और दस ब्याज, और दूसरे साल का ग्यारह रुपया और सब मिला के एक सौ इक्कीस पे करना पड़ेगा। कितना पे करना पड़ेगा? एक सौ इक्कीस रुपया पे करना पड़ेगा। हाँ या न? अच्छा अब बैंक वाले से पूछेगा, भाई मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं? तो बोला एक सौ इक्कीस रुपया। बोला हम एक निकाल लेंगे तो बोला ले जाओ, और छोड़ दिया तो, तो बोला कि यही आपका प्रिंसिपल हो जाएगा अगले साल के लिए। समझ में आ रहा ना? क्यों? क्योंकि compound interest में क्या होता है, प्रिंसिपल में इंटरेस्ट क्या होता है, सारा ब्याज जुड़ जाता है। समझ में आया? तो अभी compound interest में कहता, ध्यान सुनिए चलो भाई, पटना वाला भाई लोग अब कनेक्ट हुए इतना देर बाद, कहाँ थे सोया हुआ? अच्छा चलो ठीक है, ठीक है, चलो मैं बताता हूँ एक बार फिर से। सबसे लेट पटना बोला। यहाँ भाई साहब यहाँ देखिए जरा, यहाँ देखिए जरा। चलिए रोहतक वाले सब देख पा रहे हैं ना सब लोग? ठीक है। देखिए अभी मैंने बस इतना ही सिखाया था, एक बार बोल देता हूँ, पटना थोड़ा लेट हो गया वहां पर। सौ रुपये का दस परसेंट कितना होता है बताओ? दस रुपया, ठीक है ना। सौ रुपये का दस कितना होता है? दस। यदि आप पहला साल पे करते हैं एक साल बाद, तो सौ रुपया प्रिंसिपल और दस रुपया ब्याज, एक सौ दस रुपया देना पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा? एक सौ दस रुपया देना पड़ेगा, ठीक। compound interest में क्या होता है कि जो अमाउंट हो गया एक सौ दस रुपया क्या हो गया? अमाउंट हो गया। ये जो अमाउंट है एक सौ दस रुपया, अब ये नेक्स्ट ईयर के लिए, नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिंसिपल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्योंकि ये आपका अपना पैसा हो गया। एक सौ दस रुपया क्या हो गया? ये आपका अपना पैसा हो गया। आप चाहो तो बैंक में रखो, आप चाहो तो बैंक में मत रखो। समझ में आ रहा है ना? तो आपका कितना पैसा हो गया? एक सौ दस। वो अपना पैसा हो गया एक सौ दस रुपया, ठीक है ना? तो सेकेंड ईयर यदि आप चाहते हैं कि बैंक में रखें तो आप बैंक में कितना रख रहे हो? एक सौ दस रुपया। तो एक सौ दस आपका अगले साल के लिए प्रिंसिपल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एक सौ दस रुपया अगले साल के लिए प्रिंसिपल। क्या होगा पटना में? फिर से ओह, आवाज अब सुनाई दे रहा सबको? अच्छा सब है ना कि कोई बाहर घूमने गया चाय पानी पीने? चलो ठीक है, ओके ओके, चलो ठीक है, जो है वो देखो कम से कम। चलिए अब प्रॉपर आवाज सुनाई दे रहा है ना? ठीक है ठीक है, चलो आज का दिन खराब निकले देखो। चलिए कोई बात नहीं मेरे भाई बंधु, आके ध्यान, कौन बोला बीच में? यहाँ देखिए भाई साहब, सौ रुपये का दस परसेंट कितना होता है? तो ब्याज कितना आया? तो सौ रुपया प्रिंसिपल और दस रुपया ब्याज, तो अमाउंट कितना हो गया?
ये जो अमाउंट हो गया वो आपका अपना पैसा है। किसका पैसा है? आप चाहो तो बैंक में छोड़ो, ना मन करे तो निकाल लो, यस और नो। दूसरे साल के लिए ध्यान सुनना तरीके से, नहीं समझे, ऐसा नहीं कि हाँ बाजी में आप निकल जाओ, हर साल बहुत निकल जाते हैं ऐसे ही, नहीं समझे, आप मत निकलना। देखो बोलना एंजॉय करना कोई दिक्कत नहीं, नौटंकी मत करना। देखो अब आपका पैसा कितना हो गया, एक सौ, तो एक सौ दस रुपया आपका अपना हो गया। तो अगले साल के लिए क्या बन जाएगा, प्रिंसिपल। क्या बन जाएगा, क्योंकि वो आपका अपना पैसा है। ये धन किसका है? ये है तो मिश्र धन, लेकिन ये धन है किसका? तो वो अगले साल के लिए क्या हो गया? तो सेकेंड ईयर के लिए ब्याज किस पर लगेगा, 110 पर। तो सेकेंड ईयर का ब्याज 110 रुपया पर 10 परसेंट, मतलब 11 रुपया लगेगा, ठीक है ना। तो सेकेंड ईयर का ब्याज कितना हो गया, फर्स्ट ईयर का ब्याज कितना था, सेकेंड ईयर का ब्याज कितना है। यदि आप पहला साल नहीं पे करेंगे तो सेकेंड ईयर आपको 110 और प्लस 11 रुपया और 121 रुपया पे करना पड़ेगा। समझ में आया? बिल्कुल आया होगा। अब सुनिए, अब आपसे पूछिए आपका कितने पैसे हैं अकाउंट, क्या बताइएगा? 121। कितना बताइएगा? कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों जुड़ गया, क्योंकि ये compound interest है, तो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दोनों क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो जुड़ के कितना हो गया, 121। कितना हो गया, 121। तो अब जो ये देखो ये अमाउंट है सेकेंड ईयर का क्या है, तो सेकेंड ईयर का अमाउंट जो है वो नेक्स्ट ईयर के लिए क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल। अगले साल ब्याज किस पर लगाएंगे हम लोग, 121 पर। समझ में आ रहा ना? तो अगले साल 121 का 10 परसेंट लगाएंगे। समझ में आ रहा भाई बंधु? अगले साल क्या करेंगे, 121 का 10 परसेंट। समझ में आया ना? तो 121 का 10 परसेंट बारह रुपया दस पैसा। चाहो तो जीरो लगाओ चाहो मत लगाओ, ठीक है ना। बारह रुपया दस पैसा हो गया। यदि आप सेकेंड ईयर नहीं पे करेंगे तो थर्ड ईयर पे करना चाहते हैं तो पहले का जो 121 था वो तो करना ही पड़ेगा, और 12 रुपया जो तीसरा साल ब्याज आया बारह रुपया दस पैसा, ये और पे करना पड़ेगा। समझ में आया? तो कितना पे करेंगे, एक सौ तैतीस रुपया दस पैसा पे करेंगे। समझ में आया? यदि आपने सेकेंड ईयर नहीं पे किया तो थर्ड ईयर कितना पे करेंगे, एक सौ तैतीस रुपया दस पैसा। सबको समझ में आ रहा है ना? बिल्कुल आ रहा होगा। देखिए हम लोगों ने क्या ऑब्जर्व किया, पहला बात, सबसे पहला बात क्या ऑब्जर्व किया कि फर्स्ट ईयर का सिंपल इंटरेस्ट भी दस रुपया हो रहा है और फ़र्स्ट ईयर का compound interest भी दस रुपया ही हो रहा है। इसका मतलब ये है कि पहला साल का जितना चक्रवृद्धि ब्याज होता है, उतना ही साधारण ब्याज होता है। समझ में आ रहा है? तो फ़र्स्ट ईयर का ध्यान रखिएगा, फ़र्स्ट ईयर का जितना सिंपल इंटरेस्ट होता है, उतना ही compound interest होता है। याद रहेगा, फ़र्स्ट ईयर का सिंपल इंटरेस्ट और compound interest दोनों क्या होता है? बराबर होता है। कोई दिक्कत तकलीफ़? एक बातें समझ में आ गए। ओके, अब सुनिए, हमने और क्या ऑब्जर्व किया कि जो पिछले पहला साल का अमाउंट था वो दूसरा साल के लिए क्या बन जाता है? दूसरा साल ब्याज किस पर लगता है? दूसरा साल, समझिए ध्यान से, दूसरा साल ब्याज किस पर लगता है? पहला साल के अमाउंट पर। तीसरा साल ब्याज किस पर लगता है? तीसरा साल ब्याज किस पर लगता है? दूसरे साल के अमाउंट पर। इसका मतलब यह है कि जो पिछले साल का, जो पिछले साल का अमाउंट होता है वही नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिंसिपल होता है। ठीक है ना? जो पिछले साल का मिश्रधन होता है, अमाउंट होता है, वही नेक्स्ट ईयर के लिए क्या होता है? प्रिंसिपल होता है। याद रहेगा, पिछले साल का अमाउंट, नेक्स्ट ईयर का प्रिंसिपल, सबको याद रहेगा ना? एकदम पक्का याद रहेगा। तो पिछले साल का जो है, पिछले साल का अमाउंट नेक्स्ट ईयर का प्रिंसिपल होता है। समझ में आए सबको? जैसे सपोज कीजिए कि यहाँ पर <clears throat> पहला साल का अमाउंट 110 रुपया है, तो दूसरा साल का ब्याज कितना आया? वो ग्यारह रुपया किस पर मिला होगा? 110 रुपया पर। ये ग्यारह रुपया किस पर मिला होगा? ये जो बढ़ा है यहाँ से यहाँ ग्यारह रुपया बढ़ गया ना जी, 110, 121, कितना बढ़ गया? ग्यारह बढ़ गया। देखो ना, एक साल में कोई राशि 110 हो जाती है और दो साल में कोई राशि 121 हो जाती है, तो ये यहाँ बढ़ा कितना? यहाँ कितना बढ़ा बताओ? ग्यारह बढ़ा, तो ग्यारह बढ़ा है, तो क्या बढ़ा? ब्याज। ग्यारह क्या मिला हमें? ब्याज मिला। ग्यारह क्या मिला? ये 110 से 121 हो गया, तो ग्यारह ब्याज मिला। ये ग्यारह रुपये ब्याज किस पर मिला होगा? तो पिछले साल के अमाउंट पर। मतलब ग्यारह रुपया ब्याज किस प्रिंसिपल पे मिला होगा? जो फ़र्स्ट ईयर का अमाउंट है। जो फ़र्स्ट ईयर का अमाउंट होता है वही अगले साल का प्रिंसिपल होता है। मतलब 110 रुपया पर क्या रेट लगाया? 110 रुपया पर क्या रेट लगाया होगा कि ब्याज कितना मिला? ग्यारह रुपया। कितना मिला ब्याज? हाँ ब्याज ग्यारह ही मिला ना। तो यहाँ से हम रेट भी लगा सकते हैं कि रेट क्या था, दस परसेंट का रेट था। समझ में आ रही बात? जो पिछले साल का अमाउंट होता है वही नेक्स्ट ईयर का प्रिंसिपल होता। समझिए, हमने कहा कोई राशि दो साल में दो हजार हो जाती है, a sum of money becomes rupees two thousand in two years, becomes rupees two thousand in two years, दो साल में दो हजार हो जाती है। और वही राशि तीन साल में इक्कीस सौ रुपया हो जाती है। The same sum becomes rupees twenty one hundred in three years, और वही राशि तीन साल में कितनी हो गई? इक्कीस सौ। तीन साल में कितनी हो गई? वही राशि तीन साल में इक्कीस सौ हो जाती है। कितनी जाती है? तीन साल में इक्कीस सौ रुपया हो जाती है। समझ में आ रहा है ना? तो सुनिए ध्यान से प्लीज, सुनिए। यहां ब्याज कितना मिला? सौ रुपया ब्याज मिला है। ये ब्याज जो सौ रुपया आया है वो किस पर मिला होगा? यह है पिछले साल का अमाउंट, यही तो इसके लिए प्रिंसिपल होगा या कोई और होगा? ये बात समझ में आता है? जो प्रीवियस ईयर का अमाउंट होता है और नेक्स्ट ईयर का क्या होता है, समझ में आई बात? तो यही दो हजार पे रेट लगाया, पता नहीं क्या रेट लगाया। एक साल के लिए, एक साल के लिए कहीं भी लगाएंगे ना हम, तो हम साधारण ब्याज वाला फार्मूला लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक साल के लिए साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है? बराबर होता है। तो कहीं भी एक साल करने का, दस से ग्यारह जाना हो, ग्यारह से बारह जाना हो, बीस से इक्कीस जाना हो, एक साल जाना हो, तो वहां पर आप साधारण ब्याज का formula P R T by hundred लगा सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक साल के लिए साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज दोनों क्या होता है? सेम होता है। दिमाग में बैठा है ना? एक साल के लिए, वन ईयर के लिए सिंपल इंटरेस्ट और compound interest दोनों क्या होता है? भाई साहब सुन रहे हैं ना? यहां देखिएगा, ठीक। तो सुनिए, दो साल में कोई राशि इक्कीस दो हजार हो जाती है और तीन साल में इक्कीस सौ, तो दो साल में बन गई थी दो हजार और तीन साल बन गए इक्कीस सौ, तो यहां बढ़ गया सौ। तो सौ जो बढ़ा होगा किस पर ब्याज मिला होगा? इसी पर, क्योंकि यही हमारा प्रिंसिपल होता है। तो दो हजार पे पता नहीं क्या रेट लगाया कि एक साल में ब्याज कितना मिला? सौ रुपए का ब्याज। कितने का ब्याज मिला? तो बीस पच्चीस सौ, तो रेट कितना हो गया? तो ऐसे करके क्या बोलेंगे? पांच परसेंट। समझ में आ रहा सबको? जैसे हमसे कहेगा, अभी हम प्रिंसिपल नहीं सिखा रहे, हम सिखा रहे हैं, समझा रहे हैं, हम सारा एग्जाम्पल देंगे आपको, एक एक चीज समझाएंगे, सारे क्वेश्चन है, लेकिन पहले समझ तो जाओ कि होता क्या है ये, ठीक है ना। हमने कहा कि ट्वेंटी इयर्स में कोई राशि चार हज़ार रुपया हो जाती है। ट्वेंटी इयर्स में कितनी हो गई? ट्वेंटी इयर्स में बन जाती है चार हज़ार और ट्वेंटी फ़र्स्ट इक्कीस साल में बन जाती है इकतालीस सौ। कितना बन गई? हाँ तो भैया सुनिए, कोई राशि है जो बीस साल में चार हज़ार होती है और इक्कीस साल में इकतालीस सौ तो ब्याज कितना मिला? सौ रुपया ब्याज कितना मिला? वो किस पर मिला होगा? ये खोपड़ी में बैठा, जो प्रीवियस ईयर का अमाउंट होता है वही नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिंसिपल होता है। देवी और सज्जनों, क्या आप मेरे बात को समझ पाए? जो प्रीवियस ईयर का अमाउंट होता है वही नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिंसिपल होता है। भाई बंधु मित्रों, यहाँ जो है चार हज़ार रुपया जो है इसी पर ब्याज लगाया होगा और वही लगाकर यहाँ क्या मिला? दस रुपया ब्याज मिला। क्या मिला ये? दस रुपया, सौ रुपया ना, सौ रुपया ब्याज मिला। ये सुनना कहाँ गया? कट गया। एक ज़ीरो काट दो, पाँच और यहाँ दो, आंसर क्या हो गया? फाइव बाई बोले तो ढाई परसेंट। ऐसे करके रेट लगाएँगे। ये दिमाग में बातें बैठ गए। पिछले साल का कहीं पर से पचास साल का अमाउंट कुछ भी कहा बीस हजार है और इक्यावन साल में हो जाती है, कुछ भी बावन है, कुछ भी कहा इतना रुपया हो जाती है, जो बढ़ेगी, जो ब्याज मिलेगा वो पहला पिछले साल का, पिछले साल के अमाउंट पर ही मिलेगा। समझ में आया? जो पिछले साल का अमाउंट होता है वही नेक्स्ट ईयर का क्या होता है। सभी लोग मेरे बात समझ पा रहे हैं? कोई दिक्कत तकलीफ नहीं? अब आइए यहाँ पर ध्यान से प्लीज फिर से देखिए, फिर से देखिए मेरे भाई देवी और सज्जनों, एकदम बातें नहीं करिएगा। सब लोग तैयार हैं? चलिए यहाँ देखिए, सब लोग तैयार हैं भाई साहब? यहाँ देखिए ध्यान से, देवी सज्जनों ध्यान सुनिए फटाफट तेजी में। यहाँ पर ब्याज कितना मिला और यहाँ पहले तो दस मिला था, एक ज्यादा क्यों मिला?
पहले तो पिछले साल ब्याज दस मिला था, पिछले साल ब्याज कितना मिला था? इस बार ग्यारह मिला। हम्म ऐसे कैसे हो गया रे बाबा, है? हाँ तो बात ऐसा है, पहला महीना प्रिंसिपल मेरा सौ रुपया था तो सौ का दस रुपया ब्याज मिला। अब मेरा प्रिंसिपल सौ प्लस दस है, नहीं समझे? सौ प्रिंसिपल, समझिएगा, जो बनेगा कॉन्सेप्ट आज ही बनेगा भाई साहब, उसके बाद तो फिर वही ना कहा झाल बजाने वाला मिलेगा, नहीं समझा? और पहला क्लास मेरा बिल्कुल बकवास होता है, लेकिन सुनिएगा जरूर, लेकिन ये नहीं समझिएगा तो आगे कुछ दिखाई नहीं देगा, एक कदम नहीं चल सकते हैं। पहले सिस्टम को समझिए, एक बार समझ में आएगा सिस्टम ना, उसके बाद तो भैया फुक मारे उड़ेगा धाए धाए। यहाँ देखो, पहले साल का प्रिंसिपल कितना था? सौ रुपये का। दूसरा साल क्या हुआ कि सौ रुपया प्रिंसिपल, यहाँ से दस रुपया कमाए थे, तो सब मिला के मेरा एक सौ दस रुपया हो गया। तो भैया अभी भी सौ रुपया का दस परसेंट अभी भी दस रुपया ही होगा, लेकिन मेरा प्रिंसिपल सेकेंड ईयर सौ नहीं था, मैंने जो कमाया था दस रुपया, उस दस रुपया पर भी मुझे दस परसेंट ब्याज मिला है, क्योंकि अब मेरा प्रिंसिपल सौ रुपया नहीं है second year, second year principal सौ प्लस दस है, तो सौ का तो दस मिला था और जो दस रुपया कमाया था उस पे भी दस परसेंट मिला था। भाई साहब, भाई साहब जी थोड़ा सा इधर भी देख लीजिएगा, ठीक है ना। सौ रुपये का दस परसेंट, ठीक, बहुत बहुत मौसम खराब है भाई साहब, ठीक। तो सौ का दस परसेंट दस रुपया, और दस रुपया का भी दस परसेंट कितना होता है? एक रुपया। इसीलिए मुझे ग्यारह रुपया ब्याज मिला। समझ में आ रहा सबको? पहला साल का प्रिंसिपल सौ था, तो सौ का दस परसेंट दस कमाया, ठीक। लेकिन दूसरा साल का प्रिंसिपल सौ प्लस दस है, कितना है? तो सौ का दस परसेंट मुझे दूसरे साल भी मिलेगा, लेकिन जो पहला साल जो दस रुपया कमाए थे उस पर भी दस परसेंट मिलेगा, ठीक। क्योंकि जो पहला साल का जो ब्याज था वो अब ब्याज नहीं रहा, वो मेरा प्रिंसिपल हो गया, वो मेरा अपना पैसा हो गया जी, तो वो भी मेरा प्रिंसिपल हो गया। तो सौ का तो दस परसेंट दस मिलेगा ही, दस का भी दस परसेंट एक रुपया होता है, एक रुपया और मिलेगा। इसीलिए दूसरा साल ब्याज मुझे एक रुपया अधिक मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि मूलधन का तो दस रुपया मिलेगा ही, जो पिछले साल जो ब्याज था उस ब्याज पर भी मुझे ब्याज मिलेगा, और ब्याज पर जो ब्याज मिलेगा इसी कारण से एक रुपया अधिक हो गया। समझ में आया? एक छोटी सी बात हम बताना चाहते हैं आपको। हमने कहा कि फ़र्स्ट ईयर का compound interest दस रुपया है एंड सेकेंड ईयर का compound interest ग्यारह रुपया है। अभी कैसे आपने निकाल लिया था प्रिंसिपल रेट निकाला था ना, दो साल में इतना, तीन साल में इतना अमाउंट दिया था, उसमें क्या दिया था? अब हम क्या दे रहे हैं? compound interest, ठीक है ना? कि फ़र्स्ट ईयर का compound interest इतना है, है ना, और सेकेंड ईयर का दो बात होता है, एक होता है टू इयर्स और एक होता है सेकेंड ईयर्स। टू इयर्स का मतलब होता है फ़र्स्ट एंड सेकेंड इंक्लूडेड, पहला साल और दूसरा साल दोनों को मिलाकर टू इयर्स कहते हैं, ठीक है ना। और सेकेंड ईयर कहा, इसका मतलब only second year. Second year का मतलब क्या हो गया? Only second year. First year excluded, first year को छोड़ देते हैं, ठीक है ना। तो हमसे कहा कि फ़र्स्ट ईयर का compound interest दस रुपया है, सेकेंड ईयर compound interest ग्यारह रुपया है। तो सुनिए, दूसरा साल ब्याज हमें ज़्यादा मिला, कितना ज़्यादा मिला? एक रुपया। दूसरा साल ब्याज ज़्यादा मिला, उसके पीछे किसका हाथ है? पिछले साल का। अगले साल के पीछे किसका हाथ है? पिछले साल का। पिछले साल देखो, अगले साल एक रुपया ब्याज ज़्यादा मिला, क्यों? क्योंकि जो पिछले साल जो ब्याज कमाया था ना, उस पर भी तो ब्याज मिलेगा, है कि नहीं? जो पिछले साल ब्याज कमाए थे उस पर भी ब्याज मिलेगा। समझ में आ रहा है ना? तो यहाँ और यहाँ के ब्याज में अंतर है। अंतर कितने का है? एक रुपये का। अंतर क्यों आया होगा? क्योंकि जो पिछले साल जो ब्याज आया होगा उस ब्याज पर दोबारा ब्याज लगाया, जिसके कारण से एक रुपये का, तो इस दस रुपया पर पता नहीं क्या रेट लगाया, इस दस रुपया पे क्या रेट लगाया जिसके कारण एक रुपया ज़्यादा हुआ। जो ब्याज ज़्यादा होगा उसके पीछे पिछला साल का हाथ होगा।
क्योंकि उसने जो ब्याज कमाया था उस पर तो ब्याज दे दिया आपको, जो कमाया उस पर भी ब्याज दे दिया, जिसके कारण से आपको अगला साल ब्याज ज़्यादा आ गया। समझ में आ रहा है ना? तो इसीलिए यहाँ का दस परसेंट कट गया, तो यहाँ पर रेट क्या, देखो रेट निकल गया, रेट दस परसेंट का चल रहा था। समझ में आ रहा है ना? जैसे आपसे कहा कि फ़र्स्ट ईयर का compound interest, ठीक है ना, फ़र्स्ट ईयर का या फ़र्स्ट क्या छोड़ो, फ़र्स्ट को गोली मारो, कहीं से भी पिछला साल चला देते हैं। हमने कहा कि सेकेंड ईयर का compound interest चार सौ रुपया है, सेकेंड ईयर का compound interest चार सौ रुपया है और थर्ड ईयर का compound interest चार सौ बीस रुपया है। मेरे बात समझ रहे हैं ना? फ़र्स्ट सेकेंड ईयर का compound interest कितना है और थर्ड ईयर का कितना ब्याज ज़्यादा मिला? ये बीस रुपया यहाँ ज़्यादा क्यों मिला? अरे थर्ड ईयर मुझे ब्याज क्यों मिला ज़्यादा? क्योंकि जो हम सेकेंड ईयर ब्याज कमाए थे ना, उस ब्याज पर भी मुझे ब्याज मिला होगा, जिसके कारण से ब्याज ज़्यादा हो गया। समझ में आया? तो सेकेंड ईयर कितना था ब्याज? 400। इस पर ब्याज लगा दिया, क्या लगा दिया? और यही ब्याज लगाने से मेरा ब्याज बीस रुपया ज़्यादा मिला। तो रेट क्या था? पांच परसेंट का रेट था। थोड़ी बहुत समझ में आ रहा है ना? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं? भाई साहब यहाँ सेकंड थर्ड नहीं, कुछ भी कह दे कि फाइव जीरो फिफ्टी पचासवें वर्ष में compound interest जो है हमने कहा पाँच सौ रुपया है और फिफ्टी फर्स्ट में जो है इक्यावन साल में compound interest जो है वो मान लीजिए हमने कहा ये कुछ भी कहते हैं पाँच सौ लिखा था ना, पाँच सौ दस रुपया है, ठीक, कितना है? पाँच सौ दस रुपया है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा? तो यहाँ पर ब्याज कितना बढ़ा, क्यों बढ़ा? कि जो पिछले साल जो ब्याज कमाए ना जी, जो पिछले साल ब्याज कमाते हैं ना, उस पर भी तो ब्याज मिलता आगे, हाँ या ना? तो इसीलिए जो पिछले साल पांच सौ रुपये ब्याज था उस पे ब्याज कमा लिए होंगे, है ना, और इसी कारण से दस रुपया क्या हो गया, तो दो जीरो कट गया, पांच दूनी, तो रेट कितना परसेंट आ गया, कितना? दो परसेंट। समझ में आ रहा ना? तो ये बातें आप भली भांति समझ पा रहे हैं। हम सारा एग्जाम्पल देंगे, आप डरिए मत, हम छोड़ देंगे, हम समझा रहे हैं। मन करे कुछ लिखो, ना मन करे तो मत लिखो, हम सारे एग्जाम्पल देंगे, समझना जरूर, कुछ करो या मत करो समझ। यहाँ देखो, यहाँ देखो, देखो सेकेंड ईयर का compound interest कितना बताओ, सेकेंड ईयर कितना है, ग्यारह था ना, सेकेंड ईयर के ब्याज कितना था, ग्यारह था, और थर्ड ईयर कितना था, थर्ड ईयर का बारह रुपया। देखो यहाँ दिखाता हूँ, यहाँ देखो। सेकेंड ईयर का ब्याज था ग्यारह रुपया, था ना ग्यारह रुपया? और थर्ड ईयर का ब्याज कितना आया? बारह रुपया दस पैसा, कितना ज़्यादा आया? एक रुपया दस पैसा ज़्यादा आया। क्यों आया? इस ब्याज पे ब्याज लगा होगा जिसके कारण ज़्यादा आया, समझ रहे हैं ना? तो इसीलिए ग्यारह रुपया पर क्या रेट लगाया कि एक रुपया दस पैसा ज़्यादा हो गया। बुझे कि नहीं? बिंदिया हटाओ, सुन्ना लगाओ और ये सुन्ना को काट के ग्यारह दहा के काट दो, रेट कितना आ गया? दस परसेंट। मेरे हिसाब से ज्ञान की प्राप्ति तो हो ही रही होगी, है ना? राम राम समझिएगा। तो याद रखिएगा, इतने साल का इतना इतने सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर कुछ भी बोलेगा, ये अगले साल का चक्रवृद्धि ब्याज दिया रहेगा तो अगले साल का चक्रवृद्धि ब्याज ज़्यादा होगा। क्यों ज़्यादा होगा? जो पिछले साल जो ब्याज कमाता है ना, वो ब्याज उसका प्रिंसिपल बन जाता है। क्या बन जाता है? वो ब्याज उसका क्या बन जाता है? प्रिंसिपल बन जाता है। समझ में आया? और जो प्रिंसिपल बन जाता है तो उसको ब्याज अगले साल उसी पर मिलेगा, है ना? ब्याज भी क्या बन जाता है? प्रिंसिपल। ब्याज क्या बन जाता है? तो प्रिंसिपल पर तो ब्याज मिलेगा ना, समझ रहे हैं ना? इसीलिए अगले साल ब्याज ज़्यादा मिलता है। यस और नो? मेरी बात सबको समझ में आया? तो तीन बातें हम लोगों ने समझा कि पिछले साल का अमाउंट, पिछले साल का अमाउंट ज़ीरो बनता है। पिछले साल का अमाउंट अगले साल के लिए क्या होता है? प्रिंसिपल होता है, ठीक है ना? कोई भी पिछले साल का अमाउंट अगले साल क्या होता है? प्रिंसिपल होता है। कोई दिक्कत तकलीफ़? और अगले साल ब्याज ज़्यादा आता है, इसके पीछे किसका हाथ होता है? पिछले साल का ब्याज का, है ना? पिछले साल के ब्याज में पता नहीं क्या ब्याज लगा देता है, इसके कारण से ज़्यादा आ जाता। हाँ कि नहीं? समझ में आ रहा थोड़ा बहुत ना? दिमाग कंट्रोल रखना बहुत अच्छा से। चलिए, तो छोटी छोटी बातें हम लोगों ने समझा। अब इसको समझिए ऐसे करके प्लीज़। सब लोग तैयार हैं? जैसे मान लीजिए उसी सौ रुपया का एग्जाम्पल हम कुछ ऐसे करके समझाते हैं, अब समझिएगा ध्यान से प्लीज़। सब लोग तैयार हैं? ओके। सौ रुपया पर जैसे हमने ब्याज लगाया था, समझिएगा, ऐसे कर समझिएगा, धीरे धीरे हम लोग इस प्रकार से बनाना शुरू करेंगे, समझिएगा तब। सौ रुपये का दस परसेंट कितना होता है? दस रुपया पर, ठीक है ना? तो सौ रुपया का दस परसेंट ब्याज कितना आएगा? दस। सौ रुपये का दस परसेंट, सौ का दस परसेंट। ये हर साल जो आपने बैंक में जमा किया है सौ, तो सौ रुपया का दस परसेंट तो हर साल मिलेगा, क्योंकि आपने जो प्रिंसिपल जमा किया ना, कितना जमा किया प्रिंसिपल? तो उसका दस परसेंट हर साल मिलेगा। हर साल दस दस रुपया मिलेगा। मिलेगा ना? अब सुनिए, पहला साल आपकी कमाई एक्स्ट्रा हुई है, कितनी? तो ये आप, इस पर तो दस, अगली देखो, ये फ़र्स्ट ईयर है, ये सेकेंड ईयर है, ये थर्ड ईयर है। तो सौ रुपये का दस तो सब जगह मिला, सौ रुपये का दस परसेंट सब जगह मिला मिला ना? हर जगह मिला, हर जगह मिला, सब जगह मिला, ठीक है ना? लेकिन हम पहला साल दस रुपया और कमा लिए ना, पहला साल कितना कमा लिए? तो इस दस रुपया का भी मुझे ब्याज मिलेगा। तो क्योंकि आप जानते हैं ना कि पिछले साल जो ब्याज कमाते हो मेरा प्रिंसिपल बन जाता है, मेरा अपना पैसा हो जाता है, तो हम ऐसे कैसे छोड़ देंगे, ब्याज तो लेंगे। तो इस दस रुपया पर सेकेंड ईयर इस दस रुपया पर भी दस परसेंट लग जाता है, मतलब यहाँ ब्याज कितना आया, एक रुपया और आ गया। तो सेकेंड ईयर का ब्याज कितना रुपया हो गया, दस रुपया किस पर था, प्रिंसिपल पर था। दस परसेंट किस पर था, प्रिंसिपल पर था। और ये एक रुपया किस पर है, जो पिछले साल ब्याज कमाया था उस ब्याज पर ब्याज है दस परसेंट, तो कितना आ गया, एक रुपया और ब्याज आ गया, ठीक है ना? आप लोग समझ पा रहे हैं? ओके, अब सुनिए, थर्ड ईयर तीसरे साल इस सौ पर तो दस रुपया कमा लिए, दस परसेंट दस रुपया होता है, लेकिन जो अभी तक जो आप कमा रखे हैं उस पर भी ब्याज लगेगा। नहीं समझे आप? इस पहला साल दस रुपया कमाए, दूसरा साल दस प्लस एक रुपया और कमाए, तो अभी तक कितना कमाए? तो यहाँ से इक्कीस रुपया कमाए कि नहीं? तो आपका सौ रुपया पर तो दस तो मिलेगा ही, और अभी तक आपने इक्कीस कमाया है, इक्कीस का भी दस परसेंट दो रुपया यही ना आएगा, दो रुपया, तो यहाँ पर दो रुपया दस पैसा और मिलेगा। समझ में आ रहा है ना? अभी तक हम जितना ब्याज कमाए हैं ना, वो ब्याज मेरा प्रिंसिपल है। क्या है? वो मेरा अपना पैसा है, किसी को कैसे दे देंगे हम, है कि नहीं? वो मेरा अपना पैसा है, तो ये पूरे पैसा पर ब्याज लगेगा, हाँ या ना? तो इसीलिए पूरा अभी तक कितना ब्याज कमाया बताओ? तो 21 पर 10 परसेंट और दो रुपया दस पैसा, तो तीसरे साल का ब्याज कितना है? बारह रुपया दस पैसा। देखो पहले जैसे निकाले थे उसमें सिखाया था ना कि पहला साल का ब्याज दस रुपया, दूसरे साल का ग्यारह रुपया और तीसरे साल का बारह रुपया दस पैसा। तो हम ऐसे करके भी निकाल सकते। समझ में आ रहा देवी सज्जनों? आ रहा समझ में ना? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं ना? यहाँ जो ब्याज मिलता है वो प्रिंसिपल का तो मिलेगा ही, और जो हम पहला साल दस रुपया कमाए थे उस दस का भी दस परसेंट मिलता है। समझ में आया?
तीसरा साल हम जितना अभी तक ब्याज कमाए हैं, ये दस रुपया, ये दस रुपया, इसका भी दस परसेंट तीसरा साल मिलेगा। ये दस रुपया, इसका भी दस परसेंट मिलेगा मुझे। और ये एक रुपया, इसका भी मुझे दस परसेंट मिलेगा। एक रुपया का भी, देखो सबका प्रिंसिपल का तो मिलेगा ही, ये जो कमाया था इसका भी दस परसेंट, ये जो कमाया इसका दस परसेंट, ये जो कमाया इसका, यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ से कितना आ गया? एक, यहाँ से कितना आ गया? एक ही आया ना, और यहाँ से कितना आ गया, है ना, ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, यही ना, तो दो रुपया दस, वही देखो यहाँ से आ गया दो रुपया दस पैसा। सिस्टम को समझ रहे हैं ना, जो यहाँ से ब्याज कमाते हैं उस पर भी कमाते हैं, तीसरा साल इसका भी ब्याज मिलेगा, इसका भी ब्याज मिलेगा और इसका भी ब्याज मिलेगा, इसीलिए सबको टोटल को जोड़ देते हैं। पूरे हमने 21 रुपया पे 10 परसेंट डायरेक्ट निकाला था, समझ में आ रहा है। और यदि ऐसे ही हम चौथा साल चलेंगे तो प्रिंसिपल का 10 तो मिलेगा ही, अभी तक जितना हम ब्याज कमाए हैं वो टोटल ब्याज का 10 परसेंट और मिलेगा। जितना कमाए हैं वो मेरा अपना पैसा हो गया, प्रिंसिपल हो गया, तो हम टोटल का 10 परसेंट और कमाएँगे। हाँ या ना में उत्तर दो, थोड़ी बहुत समझ में आ रहा है ना, कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं, ठीक है ना। तो ये देखिए, समझिएगा चीजों को, बहुत ही नर्सरी लेवल का है। अब देखिए मैं एक एक करके चीजों को समझाऊँगा, अभी समझने की प्रक्रिया है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। आराम आराम से, कोई जल्दी नहीं है। जैसे कि हम थोड़ा सा बात बताते हैं, जैसे ये मान लीजिए दो हजार रुपये की राशि है, कितना है? दो हजार रुपये की राशि। एक छोटी सी बात और, जैसे दस दस रुपया आया था, ये पता है ये साधारण ब्याज है, ये क्या है? ये है साधारण ब्याज, और ये सब मिलाकर क्या है? Compound interest. जो ब्याज प्रिंसिपल पर खाली मिला उसको सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं। जो ब्याज प्रिंसिपल पर मिला उसे क्या कहते हैं? सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं। और जो ब्याज पर, ब्याज पर भी ब्याज, ब्याज पर भी ब्याज मिला उससे हम compound interest कहते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो जो यहाँ लिखेंगे वो क्या होता है? सिंपल इंटरेस्ट। और जो यहाँ सब सबको जोड़ डाल के लिखे वो क्या हो जाएगा? Compound interest. समझ में आ रहा भाई बंधु? कोई दिक्कत तो नहीं? बिल्कुल आ रहा होगा। अब जैसे दो हजार रुपये की राशि, एक एक कर समझिएगा, बहुत मजा आएगा। दस परसेंट है हमारा, ठीक है ना? कितना परसेंट है? दस परसेंट प्रिंसिपल है। ध्यान सुनिए, कोई आज पढ़ाई लिखाई नहीं करेंगे हम लोग, बिल्कुल नहीं। आज बिल्कुल मूड ऑफ हो गया, आज क्लास में कुछ नहीं पढ़ाएँगे, ठीक है ना? यहाँ देखिए, ओके भाई साहब, यहाँ देखिए, दो हजार रुपये की राशि, कितनी राशि है? दो हजार। रेट कितना है? दस परसेंट, ठीक है? तो दो हजार का दस परसेंट कितना होता है?
बोलो, ऐसे निकाल लो, दो हज़ार का दस परसेंट। बोलो बोलो कितना? बोलो बोलो कितना? तो ये प्रिंसिपल पर लगा, किस पे ब्याज लगा? मतलब इसका भी दस परसेंट, इसका भी दस परसेंट। समझ में आ रहा ना? इसका भी दस परसेंट, इसका भी दस परसेंट। समझ में आ रहा भाई साहब? पक्का समझ रहे हैं ना? दो सौ दो सौ। कोई दिक्कत? ये ब्याज किस पर लगा? प्रिंसिपल पर। और प्रिंसिपल पर लगने वाले ब्याज को हम लोग क्या कहते हैं? सिंपल इंटरेस्ट। यस और नो? कंपाउंड में क्या होता है? जो हमने कमाया, जो पहला साल कमाया उस पर भी हम यहाँ कमाएँगे, मालूम? तो पहला साल हमने दो सौ रुपया कमाया, कितना कमाया? और दो सौ रुपया पर फिर से दस परसेंट कमाएँगे तो कितना कमाया? बीस रुपया। तो यहाँ ब्याज कितना और आएगा? तो इसका मतलब यदि हमसे बोले कि दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, दो साल का, दो दूनी चार, चार सौ, तो दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ। और यदि कहे कि दो साल बाद अमाउंट कितना होगा, तो चार सौ बीस जोड़ देंगे, चौबीस सौ, चौबीस सौ बीस होगा। समझ में आया? समझ में आ रहा है ना? चक्रवृद्धि ब्याज चार सौ बीस होगा, अमाउंट कहेगा तो दो हजार जोड़ देंगे। यस नो? एक छोटी सी बात है, आपको मैंने एक फार्मूला सिखाया, अमाउंट बराबर क्या सिखाया था? दो हजार और one plus R by hundred के पावर टू, यही सिखाया था ना? जो बेसिक फार्मूला था उस फार्मूला को जरा पढ़ने का कष्ट करेंगे, ठीक है ना? आइए देखते हैं मेरे भाई बंधु मित्रों, देवी और सज्जनों, ध्यान सुनेंगे। आपने तो ऐसे देखा दो हजार और एक जीरो कट गया तो एक प्लस एक बटा में कितना? दस, है ना? तो ये है दो हजार, है ना? और यहाँ क्या हो गया? दस, और दस और एक कितना हो जाएगा? दस एकम दस एक, ग्यारह बटा में दो। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है ग्यारह बटा में दस, ग्यारह बटा दस कितने बार? दो बार, यही ना अमाउंट होगा। तो एक तो मैं इतना डिटेल में लिख रहा हूं, कुछ कारण है इसीलिए। अमाउंट बड़ा कितना आ गया? एक सौ इक्कीस का डबल, टू फोर टू जो चौबीस सौ बीस। ये तो फार्मूला को पता है ही बचपन से। अब एक छोटी सी बात और समझाना चाहते हैं, समझिएगा पहले प्लीज। भाई साहब तैयार हैं? भाई साहब जाग रहे हैं? पानी उनी पी लीजिए, है ना? यहाँ देखिए, चलिए, कहानी सुनने पर क्या होता है ना, नींद आता है कभी कभी, है ना? देखिए, चली गई। यहाँ देखो भाई साहब, अरे नेटवर्क चली गई रहेगा। यहाँ देखो, सब लोग तैयार है? आज नेटवर्क पता है क्यों प्रॉब्लम कर रहा है? देवियों सज्जनों, चलें, तैयार हो गए सब लोग? हो गया ओके? आज पता नहीं कहाँ करेंगे करेंगे। ओके हो गया। चलिए यहाँ देखिए, आप जो है ऐसे पढ़े थे भाई साहब, ध्यान सुनिए। यहाँ देखिए, अमाउंट बराबर प्रिंसिपल और 10% रेट है। क्या है ये? 10% रेट। कुछ समझाएँगे जब हम चैप्टर में आएँगे ना, तो फिर धान धान उड़ाएँगे। वहाँ पर जो अभी समझ जाएगा फिर वो धान धान उड़ाएगा, ना तो उड़ जाएगा खुद। देखो तो यह है अमाउंट, क्या है ये, और ये क्या है? प्रिंसिपल। सुनना सुनना कट गया, तो अमाउंट बराबर प्रिंसिपल इंटू दस एकम दस और एक ग्यारह बटा में, अभी दो, देखो ध्यान से, दो साल है तो दो बार। सुनिए, ये अमाउंट है, क्या है, और इधर लाके डिवाइड कर दिया, ये क्या हो गया? प्रिंसिपल। और एक स्टेप और बढ़ा देता हूं, और रुकिएगा ध्यान से, कोई बातें नहीं कीजिएगा भाई। ये अमाउंट है और ये क्या है? प्रिंसिपल। यह है ग्यारह और ये क्या है? दस। मतलब जो नीचे आएगा वो प्रिंसिपल आएगा और ऊपर आएगा वो अमाउंट आएगा। जैसे हम लोग कहे थे ना, याद है कि हम लोग जैसे था प्रॉफिट किस पे कम लगाते हैं? कॉस्ट प्राइस पे। लाभ हानि किस पे होता है? तो नीचे क्या रहेगा? कॉस्ट प्राइस, याद है?
सबको डिस्काउंट किस पे देते थे? मार्क प्राइस। तो नीचे क्या होता था? मार्क प्राइस, याद है ना? वैसे यहाँ पर है कि हम यहाँ पर ब्याज किस पे लगाते हैं, तो नीचे क्या रहेगा? प्रिंसिपल। यहाँ देखिए, तो ये हो गया प्रिंसिपल और 10 परसेंट बढ़ गया तो 110 वही आ गया ना, ग्यारह बटा में दस, तो ये हो गया अमाउंट। तो यदि आपको हम कहें कि अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो निकालो तो क्या लिखेगा? ग्यारह बटा में दस। या प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो निकालने का, प्रिंसिपल और अमाउंट का, तो दस बटा में ऐसे करेंगे ना, पक्का। यदि यहाँ समय दो साल होता, समय कितना होता? तो यहाँ ग्यारह बटा में दस कितने बार होता? तो फिर यहाँ ग्यारह बटा में दस कितने बार होता? तो प्रिंसिपल दस गुने दस होता और अमाउंट ग्यारह गुने होता कि नहीं? बोलिए भाई, होता कि नहीं? बिल्कुल होता। अब यहाँ देखिए मेरे भाई, मेरे बंधु, एक साल का देखिए अब रेट क्या है? दस परसेंट। परसेंटेज पढ़े ना सब लोग, पढ़े हैं ना? दस परसेंट ब्याज है, क्या है? इंटरेस्ट कितना है? दस परसेंट। तो ब्याज किस पर लगता है? प्रिंसिपल पर। ब्याज किस पर लगता है? तो नीचे क्या होगा? सौ होगा प्रिंसिपल और ब्याज कितना होगा? दस। इसे काट दो, प्रिंसिपल होगा दस रुपया और एक रुपया क्या होगा? तो अमाउंट कितना होगा? कितने साल का हुआ? दो साल कहेगा तो दस दस दो बार, ग्यारह ग्यारह दो बार। तो दो साल का प्रिंसिपल होगा सौ और अमाउंट होगा वन टू। अब हमें देखो दो सौ बराबर कितना दिया है? दो हजार। कितना गुना है इसका? तो बीस गुना। तो यहां भी कर दो बीस गुना, टू फोर टू जीरो, यही अमाउंट हो गया चौबीस बीस। मेरे बात समझ में आ रहा है? नीचे क्या लिखाता है? प्रिंसिपल। दस परसेंट ब्याज है, मतलब ऐसे प्रिंसिपल दस है तो ब्याज कितना है? तो अमाउंट कितना हो गया? ग्यारह हो गया। समझ में आया? प्रिंसिपल दस है तो ब्याज एक है तो अमाउंट क्या है? समझ में आया? तो अब आपको रेशियो में ऐसे बनाना पड़ेगा, ठीक? अच्छा एक और बात है, अभी आप समझिएगा, हम सब सिखाएंगे। एक मिनट, रेशियो से एक बार और क्या था रेशियो में? दस परसेंट का मतलब होता है एक बटा में प्रिंसिपल कितना है दस, तो ब्याज कितना हुआ एक, तो अमाउंट कितना हुआ? एक साल में दस ग्यारह, दो साल में दस दस दो बार और ग्यारह ग्यारह, क्योंकि दो साल में दो पावर हो जाएगा ना, दो बार करना पड़ेगा। तीन साल में ऐसा ऐसा कितने बार? तीन बार करना पड़ेगा। समझ में आ रहा ना? तो इसीलिए देखो ना, यहाँ पर प्रिंसिपल हो गया सौ और अमाउंट हो गया एक सौ।
तो सौ बराबर कितना दिया है हमें? दो हज़ार। सौ बराबर कितना दिया है? यदि आपको ब्याज निकालना हो, compound interest, यहाँ कितने का इंटरेस्ट है? ये प्रिंसिपल है, ये अमाउंट है, तो ब्याज कितने का है? डायरेक्ट निकाल लो, इक्कीस बराबर कितना? कोई बात नहीं, दो हज़ार कर दिया यार, कौन सा जान जा रहा है। चलो चार सौ बीस, देखो ब्याज डायरेक्ट आ गया। समझ में आ रहा है? आ रहा बंधु? अब एक और तरीका देखो जरा, है ना। चलो तैयार हैं? ओके सुनिए, अभी हम शुरुआत किए हैं, आपको कई एग्जाम्पल देंगे, तब आप उस लेवल के तैयार होइएगा। अभी तैयार नहीं हुए हैं, अभी तो बस झालमुड़ी चल रहा है। ये प्रिंसिपल कितना है? प्रिंसिपल कितना है? ब्याज कितना है? तो सौ परसेंट बन गया एक सौ दस परसेंट। बोलो हाँ या ना? एक साल में जैसे मैंने सिखाया था ना आपको परसेंटेज में दस परसेंट बढ़ गया, पहला साल दस परसेंट बढ़ गया, दूसरा साल दस परसेंट बढ़ गया, तो दो हजार का दस परसेंट बढ़ेगा तो एक सौ दस परसेंट हो जाएगा। फिर दूसरा साल और एक सौ दस परसेंट हो जाएगा, तो दो साल बाद जो है अमाउंट हो जाएगा कितना? गुना कर दो, एक सौ इक्कीस गुने दो, <clears throat> टू फोर टू, चौबीस सौ बीस, ये आंसर हो गया। समझ में आ रहा है ना? दो हजार का प्रिंसिपल है, दो हजार का क्या है? दो हजार कोई राशि है, पहला साल ब्याज कितना बढ़ेगा? ब्याज है तो प्लस ही ना होगा, बढ़ेगा ही ना। तो दस परसेंट के हिसाब से एक सौ, एक सौ दस परसेंट, यही ना। दो हजार है, दस परसेंट बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा? एक सौ दस। दो हजार है, दस परसेंट बढ़ जाएगा कितना हो जाएगा? एक सौ दस। दूसरा साल फिर एक सौ दस परसेंट बढ़ जाएगा, हाँ या ना? क्योंकि एक साल का दस परसेंट ब्याज, फिर अगला साल फिर से दस परसेंट ब्याज, यस और नो। तो दो जीरो ऐसे, एक जीरो ऐसे कट गया, तो एक सौ इक्कीस गुने दो करेंगे टू फोर टू जीरो हो जाएगा, चौबीस सौ बीस रुपया। हाँ या ना में उत्तर दो। समझ में आ रहा है ना? तो देखिए कि एक ही चीजों को हम लोगों ने कई तरीके से देखा, समझ में आया? अब सुनिए, बातें नहीं कीजिएगा। जैसे कि हमें बोलेगा, समझ में आ रहा सबको? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं ना? चलें आगे, रुकिए ना, छोड़ दूं, जाओ आज छोड़ दिया, थोड़ा कम ही पढ़ाता हूँ ठीक। कल बढ़िया से एकदम चलेंगे चैप्टर, मजा आएगा, ठीक। आज इतना कम से कम पढ़ लेना, ठीक है ना। जाओ आज छोड़ दिया।